यह है आपका अपना चैनल my portal. साथियों, आज के अंक में FLN अंतर्गत ब्लॉक स्तरीय रिफ्रेशर शिक्षक प्रशिक्षण के बारे में हम बात करेंगे। rajyashikshakendra के क्या निर्देश प्राप्त हुए हैं, किस तरह से इस प्रशिक्षण को हमें संपादित करना है, इसके अलावा ऑनलाइन हम इस ट्रेनिंग को कैसे इनिशिएट करेंगे, कैसे बैचेस बनाएंगे, कैसे ट्रेनिंग मटेरियल्स हम ऐड करेंगे, ट्रेनर को कैसे ऐड करेंगे और कोऑर्डिनेटर की भूमिका क्या होगी और किस तरह से प्रशिक्षण ले रहे प्रतिभागियों की अटेंडेंस ऑनलाइन हम दर्ज करेंगे। आज के इस अंक में हमने इन सारी चीज़ों को समाहित किया है। चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं rajyashikshakendra के उस पत्र की जिसके तहत ये प्रशिक्षण कार्यक्रम संचालित किया जा रहा है। और ये पत्र आया है 23 जनवरी को और पत्र क्रमांक है 120। पत्र में लिखा हुआ है कि जिले में प्राथमिक स्तर की कक्षा 1 और 2 को पढ़ाने वाले शिक्षकों का माह अप्रैल मई में 5 दिवसीय बुनियादी साक्षरता एवं संख्या ज्ञान FLN सेवाकालीन प्रशिक्षण आयोजित किए गए थे और उसी क्रम में लर्निंग आउटकम्स को प्राप्त करने के उद्देश्य से पूर्व में प्रशिक्षित शिक्षकों को विकासखंड स्तर पर पुनः बुनियादी साक्षरता एवं संख्या ज्ञान पर 5 दिवसीय रिफ्रेशर प्रशिक्षण हिंदी, गणित और अंग्रेजी विषय में संलग्न तिथिवार योजना अनुसार प्रदान किया जाना है। पहला बिंदु है राज्य स्तर से प्रशिक्षित मास्टर ट्रेनर के द्वारा विकासखंड स्तर पर FLN प्रशिक्षण हिंदी, गणित, अंग्रेजी तथा शाला सुरक्षा पर प्रदान किया जाएगा। दूसरा बिंदु है कि प्रशिक्षण में 2.5 दिवस हिंदी एवं गणित, 2 दिवस अंग्रेजी एवं आधा दिवस शाला सुरक्षा पर प्रशिक्षण के लिए निर्धारित किया गया है। बिंदु क्रमांक 3 इस तरह से है कि पूर्व में जिन शिक्षकों ने FLN का प्रशिक्षण प्राप्त किया है उन्हें ही इस प्रशिक्षण हेतु राज्य द्वारा निर्धारित पोर्टल Shikshamp.in पर नामांकित करते हुए प्रशिक्षण प्रदान किया जाए। पोर्टल के अनुसार पोर्टल पर बैचवार व चरणवार पूर्ति न होने पर प्रशिक्षण आयोजन के पूर्व शिक्षकों का नामांकन या चयन न करने पर एवं विकासखंड स्तर से आवश्यक कार्रवाई पूर्ण न होने पर यदि प्रशिक्षण आयोजित किया जाता है तो प्रशिक्षण मान्य नहीं होगा, इसे शून्य माना जाएगा। बिंदु क्रमांक 4 कुछ इस तरह से है कि प्रशिक्षण उपरांत शिक्षकों का भुगतान व अन्य समस्त भुगतान पोर्टल के माध्यम से ही मान्य होंगे। ऐसे शिक्षक जो पूर्व प्रशिक्षण उपरांत सेवानिवृत्त हो गए हैं, स्थानांतरित हो गए हैं अथवा अन्य किसी कारण से वर्तमान में शाला में पदस्थ नहीं है, तो ऐसे शिक्षकों के स्थान पर अन्य शिक्षक को प्रशिक्षण हेतु नामांकित किया जा सकेगा। बिंदु क्रमांक 5 कुछ इस तरह से है कि नवीन शिक्षकों को पूर्व में FLN प्रशिक्षण के लिए जिलों को प्रदान की गई प्रशिक्षण सामग्री एवं कक्षा कक्ष में उपयोग कर रहे शिक्षक मार्गदर्शिका एवं अभ्यास पुस्तिकाएं कक्षा 1 एवं 2 की अनिवार्यतः साथ लेकर प्रशिक्षण में उपस्थित होने हेतु निर्देश प्रदान करें। छठवां बिंदु, विकासखंड स्तर पर यह सुनिश्चित किया जाए कि विकासखंड स्तर के 2 गणित के KRP, 2 हिंदी के KRP तथा 2 अंग्रेजी के KRP प्रशिक्षित हो गए हों। समस्त विषयों के KRP द्वारा राज्य स्तर प्रशिक्षण प्राप्त न करने की स्थिति में प्रशिक्षण प्रारंभ न किया जाए। राज्य स्तर से प्रशिक्षित व्यक्ति के अतिरिक्त अन्य किसी साथी द्वारा प्रशिक्षण प्रदान न किया जाए। ये इस तरह के निर्देश rajyashikshakendra के पत्र में है। इसके बाद ब्लॉक स्तरीय FLN refresher प्रशिक्षण की तिथिवार टेबल नीचे दी गई है, आप इनको देख सकते हैं। ये प्रशिक्षण 4 चरणों में होगा। प्रथम चरण में 20 जिले, द्वितीय चरण में 3 जिले, तृतीय चरण में 15 जिले और चतुर्थ चरण में 14 जिले सम्मिलित किए गए हैं। और व्यय के संबंध में भी कुछ निर्देश दिए हैं, ये भी पत्र में आप देख सकते हैं। और ये पत्र जारी हुआ है संचालक महोदय का rajyashikshakendra भोपाल की ओर से। अब पत्र देख लिया, पत्र में क्या कार्रवाई करना है ये भी आपने देख ली। और अब चलते हैं ऑनलाइन उस नवीन पोर्टल पर और देखते हैं कि किस तरह से हम लॉगिन करेंगे और किस तरह से इसके बाकी काम संपादित करेंगे। इस तरह से हम किसी भी ब्राउज़र पर ओपन करेंगे Shikshamp.in। यहाँ पर वही यूज़र नेम पासवर्ड काम करेंगे जो आपके RSK MP portal पर काम करते थे, जिस पे हमने बहुत सारा काम किया है, रिजल्ट का, olympiad का, NMS का, इसके अलावा बहुत सारे और भी काम हम अभी भी कर रहे हैं वहाँ पर। यूज़र नेम बेसिकली हमारा यूनिक ID होता है और पासवर्ड डेट ऑफ बर्थ होता है, अगर आपने चेंज ना किया हो तो। आज के वीडियो में हम बात करेंगे BRC स्तर से की जाने वाली कार्रवाई पर। तो इसको लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे राइट साइड में सक्सेसफुल लॉगिन लिखेगा। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। इसमें से आप यहाँ पर लेफ्ट साइड में देख रहे होंगे ट्रेनिंग लिखा हुआ है, हम इसको क्लिक कर लेते हैं। इसको क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ नीचे लिखा हुआ फेस टू फेस ट्रेनिंग, इसको भी क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं। हमें सबसे पहले इनिशिएट ट्रेनिंग ऑप्शन का यूज़ करना है ताकि जो हमारा ट्रेनिंग प्रोग्राम है हम उसको सिस्टम को बता सकें, सिस्टम में उसकी एंट्री कर सकें। सबसे पहले क्लिक करते हैं इनिशिएट ट्रेनिंग ऑप्शन पर। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे इस तरह से एक रो इंसर्ट हो जाएगी। इस रो के सबसे लास्ट में आपको स्टेटस दिखेगा। चूँकि मैंने इस पर कुछ थोड़ा बहुत काम किया है तो इसलिए ये स्टेटस इन प्रोग्रेस दिख रहा है। अगर आप पहली बार यूज़ करेंगे तो आपको यहाँ पर पेंडिंग दिखाई देगा और जब आप काम पूरा कर लेंगे तो यहाँ पर इनिशिएट लिख जाएगा। तो चलिए क्लिक करते हैं और देखते हैं किस तरह के ऑप्शंस हमें आगे आने वाले हैं। यहाँ पर 5 तरह की कार्रवाई आपको करना है। पहला इनिशिएट बैच, दूसरा ट्रेनिंग मटेरियल्स, तीसरे नंबर पे हम काम करेंगे बैच बनाने का और ट्रेनर को ऐड करने का, चौथे नंबर पे हम कोऑर्डिनेटर बनाएंगे और लास्ट में ट्रेनीज ऑप्शन है पांचवें नंबर पे। ट्रेनीज का मतलब यह हुआ कि इस बैच में कितने ट्रेनीज ट्रेनिंग लेंगे, उनके नाम भी हमें यहाँ पर लिखना है।
अब चलिए नीचे चलते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ मैक्सिमम बैच साइज, ये हमें प्रीफिल्ड मिला है और इसको हम चेंज नहीं कर सकते। इसके बाद आपको अगला ऑप्शन भरना है टेंटेटिव नंबर ऑफ पार्टिसिपेट्स। इसका तात्पर्य यह है कि आपके विकासखंड में कुल कितने शिक्षक हैं जिनको आपको प्रशिक्षण देना है। हमने यहाँ पे इस ब्लॉक के टीचर्स के नंबर भर दिए 290। अब जब इसको नंबर को भरा तो सिस्टम ने अपने आप कैलकुलेट करके यहाँ पर 7 बैच बना दिए। अब इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि नंबर ऑफ रूम्स कितने हैं, यानी जहाँ पर आप प्रशिक्षण देंगे उस जगह पर कितने रूम्स अवेलेबल हैं जिसमें हम ट्रेनीज बैठ के ट्रेनिंग ले सकते हैं। और यहाँ पर इस ब्लॉक के अनुसार 2 रूम अवेलेबल हैं, तो हमने इसको यहाँ पर 2 भर दिया। जैसे 2 भरा तो इसके बाद आप देखेंगे टोटल बैच तो 7 बने, लेकिन हमारी जो cycle है वो हमारी 4 हो गई। इसका मतलब ये है कि बैच नंबर 1 और 2 एक साथ 2 रूम में हो जाएगा। जब ये जानकारी सारी भर जाएगी तो हमें यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट बटन दबाना है। जैसे हम दबाएंगे तो यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए आएगा, हमको इसकी यस कर देना है। यस कर देने के बाद आप देखेंगे यहाँ से 1 से हम बढ़कर 2 पर आ गए और ये वाली लाइन हमारी ग्रीन हो गई। यहाँ पर ट्रेनिंग मटेरियल ऑलरेडी पहले से दिया हुआ है राज्य स्तर से। अगर आपके पास ब्लॉक लेवल पर कोई अच्छा मटेरियल है, किसी टीचर द्वारा डेवलप किया गया है, ब्लॉक द्वारा डेवलप किया गया है, आप इस ट्रेनिंग में उनको दिखाना चाहते हैं तो आप यहाँ से उसको अपलोड भी कर सकते हैं। अगर आपके पास मटेरियल्स नहीं है और आप इसी rsk material का उपयोग करके ही ट्रेनिंग कराना चाहते हैं तो आप इसमें कुछ नहीं करिए, आप यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट बटन को क्लिक करके अगले वाले ऑप्शन पर पहुँच जाइए। इस तरह से जैसे ही हम उस स्क्रीन से आगे आए तो आप देखिए हम आप आ गए तीसरे नंबर पे, बैच एवं एड ट्रेनर्स पे। अब यहाँ पर आपको batch number, start date, end date, time, end time, values, address, ये सारी चीज़ें भरना है। चलिए शुरू करते हैं। मान लीजिए पहला बैच हमारा कब से शुरू होगा हमें ये पता होना चाहिए। अब यहाँ पर हम बैच नंबर 1 ले लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे ध्यान से स्टार्ट डेट लिखी हुई है। स्टार्ट डेट का मतलब कि ये प्रशिक्षण कब से प्रारंभ होगा। और दूसरा आप यहाँ पर ये भी देखेंगे कि जो डेट फॉर्मेट आपको यहाँ पर दिख रहा है वो किस तरह का है। यहाँ पर MMDDYY लिख के आ रहा है, यानी आपको महीना पहले लिखना है, डे बाद में लिखना है और उसके बाद ईयर लिखना है, और ईयर भी 4 डिजिट में लिखना है। हो सकता है आपके कंप्यूटर में DD पहले आए, MM बाद में आए, एज पर कंप्यूटर आपको हो सकता है ये ऑप्शन दिखाई दे। चलिए तो इस कंप्यूटर में जिस तरह से दिख रहा है हम उस तरह से डेट को एंट्री करते हैं। इसके बाद एंड डेट, कब तक ये प्रशिक्षण चलेगा। इसके बाद स्टार्ट टाइम, आपका प्रशिक्षण कितने बजे से प्रारंभ होगा, हमें यहाँ पर समय लिखना है।
एंड कब होगा इसके लिए भी हमें टाइम बताना है। मान लीजिए हमारा प्रशिक्षण 5:30 बजे पूरा होगा तो 5:30 लिख देंगे और यहाँ पर PM आ जाएगा। अब वेन्यू क्या होगा हमें ये भी बताना होगा। वेन्यू लिखने के बाद आपको एड्रेस बताना है। एड्रेस के बाद ट्रेनिंग टाइप्स बताना है कि किस टाइप की ट्रेनर्स आपके पास उपलब्ध हैं। चेकलिस्ट ये भी बताना है कि जो ट्रेनिंग सेंटर्स है वहाँ पर इतनी तरह की सुविधाएं उपलब्ध हैं या नहीं हैं। ये दोनों हम टिक कर देते हैं और इसके बाद यहाँ पर इसको हम सेव कर देते हैं। देखिए सेव करने के बाद ये हमारी बैच नंबर 1 की इंफॉर्मेशन सेव हो गई। इस तरह से हमने जितने भी बैच यहाँ पर बनाए हैं सभी की इंफॉर्मेशन यहाँ पर हमें भरना है। सेव हो जाने के बाद आपको यहाँ पर ट्रेनर्स को ऐड करना है और यहाँ पर हमने पहले से ट्रेनर्स को ऐड करके रखा है और आप यहाँ पर जिस भी ट्रेनर को ऐड करना चाहते हैं आप उसकी यहाँ पर यूनिक आईडी लिखेंगे, सेव करेंगे तो ट्रेनर्स आपके फाइल में सेव हो जाएगा। जब हम इतना सब कर लेंगे यहाँ पर हम सेव इन्फॉर्मेशंस करेंगे और इसको करने के बाद हम सेव एंड नेक्स्ट बटन पर चले जाएंगे। अब तो आप देखेंगे यहाँ से हम तीसरे से चौथे पर आ गए और हमारी पीछे की सारी लाइनें ग्रीन हो गई। अब यहाँ पर हम बैच नंबर सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद आपको ये बताना है कि इस बैच के कोऑर्डिनेटर कौन होंगे। जो भी कोऑर्डिनेटर होगा उसकी जिम्मेदारी होगी कि उस बैच की उपस्थिति वो अपने मोबाइल से ऑनलाइन लगाएंगे। यहाँ पर यूनिक आईडी लिख देंगे और इसके बाद यहाँ पर ऐड बटन दबा देंगे। जैसे हम इसको ऐड करेंगे तो देखिए यहाँ पर नीचे इस बैच के लिए जो बैच नंबर हमने ऊपर लिखा है इस बैच के लिए ये कोऑर्डिनेटर होंगे। इस तरह से आपको जितने भी बैच हैं सभी के लिए इंडिविजुअल कोऑर्डिनेटर को आपको बनाना है। सारे बैचों के लिए आपको कोऑर्डिनेटर की कार्रवाई पूरी करने के बाद आपको यहाँ पर save and next button click करना है। इतना कर देने के बाद आप देखेंगे हमारा फोर्थ पॉइंट पूरा हो गया। अब हम फिफ्थ नंबर पे आ गए और इसके पीछे की जितनी भी लाइन है वो ग्रीन कलर की होगी। अब यहाँ पर इम्पोर्टेंट काम शुरू होता है, वो हम आपको बता देते हैं। इस वाले ऑप्शन पे आपको ऐड करना है ट्रेनीज को। इसके लिए बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, आप उसको भी एक बार देख लीजिए। यहाँ पर बैच नंबर सिलेक्ट करिए, सामने यूनिक आईडी डाल दीजिए और इसके बाद क्लिक करेंगे तो ये एम्प्लॉयज़ इसमें ऐड हो जाएगा। इस तरह से आप सभी एम्प्लॉयज़ की यहाँ पर यूनिक आईडी डालते जाएँ, ऐड करते जाएँ तो भी ये सारे ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर एक फैसिलिटीज़ और दी है डाउनलोड फॉर्मेट की, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। कुछ इस तरह से एक्सेल फाइल आपके सामने आ जाएगी। इस फाइल में एम्प्लॉयज़ कोड का ऑप्शन दिया है, आप जितने भी एम्प्लॉयज़ इस बैच के हैं उनके यूनिक आईडी यहाँ पर टाइप कर लीजिए। इसके बाद सेव कर दीजिए और सेव करने के बाद आप इसको यहाँ से इस ऑप्शन से अपलोड कर दीजिए। जैसे आप इसको अपलोड करेंगे ये एम्प्लॉयज़ आपको यहाँ नीचे इस लिस्ट में इस खाली जगह पे दिखने लगेंगे। एक बार आप एम्प्लॉयज़ मिला लीजिए, ट्रेनीज मिला लीजिए। अगर कोई ट्रेनीज छूटा है तो उसको आप ऐड भी कर सकते हैं, इस वाले ऑप्शन से भी ऐड कर सकते हैं, एक्सेल से भी ऐड कर सकते हैं। और अगर कोई एम्प्लॉयज़ ज़्यादा है तो आप उसको यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं। इतना करने के बाद आप जो ट्रेनिंग है उसको पूरी तरह से इनिशिएट कर लेंगे, तैयार कर लेंगे। जब ये सारा कार्य पूरा हो जाएगा इसके बाद आप इसको यहाँ से फाइनल सबमिट कर देंगे। एक बार फाइनल सबमिट हो जाने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे इस इनिशिएट बटन दिखने लगा और इसके बाद जब आप लॉन्च ट्रेनिंग करेंगे आपको सारे बैचेस यहाँ पर दिखने लगेंगे। और इस तरह से जो लास्ट में लॉन्च है आपको इस वाले बटन को क्लिक करके ट्रेनिंग्स को लॉन्च करते हुए जाना है। आप अगर डेटा एंट्री पूरी कर लेते हैं तो आपको सेकंड ऑप्शन में आके यहाँ से लॉन्च भी करना है।